दोस्तों, आप सभी को पता चल ही गया होगा कि व्हाट्सएप ने एक नया feature multi device beta launch कर दिया है। आप सभी के व्हाट्सएप के अंदर मिल भी चुका है और मैंने एक वीडियो बनाया था ये वाला, और इस वीडियो पे आप सभी ने काफ़ी अच्छा प्यार दिखाया है। ये वीडियो अभी थोड़ा रैंक कर रहा है, आप सभी लोगों तक पहुंच रहा है। इस पे आप सभी लोगों का जो कमेंट आ रहा है, उस कमेंट को पढ़ के मेरा जो दिल है ना, थोड़ा घबरा सा गया है। आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ये मेरा दिल कह रहा है, एकदम धक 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 कर रहा है। और जब तक मैं आपके प्रॉब्लम को सॉल्व ना कर दूं तब तक मुझे चैन मिलने ही वाला नहीं है। अब दोस्तों, यहाँ पे आप सभी को इस वीडियो को लास्ट तक देखना चाहिए, क्योंकि आज मैंने आप सभी के ही कमेंट को पिक करा है और उन्हीं कमेंट का मैं आज इस वीडियो के अंदर आंसर करने वाला हूं। जितने भी आपके प्रॉब्लम्स हैं, डाउट्स हैं, वो सब के सब आज इस वीडियो को देखने के बाद ख़त्म हो जाएगा। तो आज मैं आप सभी के लिए इस वीडियो के अंदर लेकर आया हूं फ्रीक्वेंटली आस्केड क्वेश्चन, जिसको हम कहते हैं FAQ। तो आज हम बात करने वाले हैं मल्टी डिवाइस बीटा के ऊपर FAQ, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में Q&A भी कह सकते हैं, जो कि मेरे से रिलेटेड नहीं है, आप सभी से ही रिलेट करता है। तो बिना किसी देरी के आप सभी, जी हाँ दोस्तों, एक लाइक कर देना यार, क्योंकि आपका प्रॉब्लम आप तक तो मिल गया, लेकिन किसी और का प्रॉब्लम है उसको आप सॉल्व कर दो। मैंने आपका कर दिया, आप उनका कर दो, उसके पास ये वाला वीडियो पहुंचा दो। अब बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला जो कमेंट है वो ये है, कोई ये बताओ कि लिंकेड अ डिवाइस पे लिखा है use up to 4 device without keeping in your phone online, tap to learn more, ऐसा लिखा हुआ है। इस पे क्लिक करने पे कैमरा ओपन हो जाता है, सेफ है, बस इतना बता दो। तो बस इतना ही अगर आपको जानना है तो आप ये जान लो कि आप बिल्कुल सेफ हो, एकदम टेंशन फ्री हो जाओ। अगर कुछ ऐसा आपके साथ हो रहा है तो मैंने यहाँ पे कमेंट भी लिखा है कि यस आप सेफ हो। ये कमेंट का रिप्लाई तो मैंने उन तक कर दिया, लेकिन आपके पास भी तो ऐसा डाउट होगा, इसलिए मैं ये वीडियो आप सभी के लिए बना रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप सभी इस वीडियो पे अच्छा प्यार दोगे। अब दूसरा जो कमेंट है वो ये है, और पता कैसे लगेगा कि किसी ने व्हाट्सएप को कंट्रोल कर लिया है। तो बस दो ही तरीका है। पहला, आपको अपने लिंकेड डिवाइस के अंदर जाना है और यहाँ पे आपको देखना है कि क्या आप सभी ज्वाइनेड हो, और अगर आप ज्वाइनेड नहीं हो, ज्वाइन बीटा करके दे रहा है और उसके नीचे कोई भी डिवाइस नहीं है, तो मतलब कि आप एकदम सेफ जोन में हो, आप एकदम टेंशन फ्री हो जाओ। लेकिन हाँ, आप रेगुलर चेक करते रहना दोस्तों, क्योंकि आप सभी जानते हो कि अगर कोई भी फीचर किसी भी ऐप में आती है तो वो कंपनी ये नहीं चाहती है कि आप प्रॉब्लम में हो जाओ। कंपनी चाहती है कि मेरा सर्विस काफ़ी बेहतर हो जाए और लोगों को काफ़ी इससे हेल्प हो, और यही सोचकर व्हाट्सएप ने मल्टी डिवाइस बीटा को लॉन्च करा है। लेकिन आप सभी ये भी जानते हो कि कोई भी व्यक्ति जब सीधी उंगली से घी नहीं निकलता है तो उसको टेढ़ा कर लेता है, मतलब कि उस फीचर को कुछ और पर्पस के लिए इस्तेमाल करने लगते हैं। अगला जो प्रश्न है वो है कि भैया मेरे में ना मल्टी डिवाइस बीटा आ रहा है और ना ही क्रोम सिर्फ और ना ही क्रोम सिर्फ लिंकेड ऑन अदर डिवाइस आ रहा है, इसका मतलब क्या? तो अगर आप में ऐसा कुछ आ रहा है तो शायद अभी तक आपने अपने व्हाट्सएप को अपडेट नहीं करा है, और अगर आप सच में टेंशन फ्री रहना चाहते हो तो एक दो महीने के बाद इसको अपडेट करना, क्योंकि आपके पास अगर रेगुलर अपडेट नहीं करोगे तो आपको एक पॉपअप आ जाएगा कि आपका व्हाट्सएप जो है वो ओल्ड वर्जन है, इसे अपडेट कर लीजिए। तो अगर आप सेफ रहना चाहते हो तो मत करो अपडेट, वैसे आप रेगुलर चेक करते रहना। अगला जो प्रश्न है वो है कि और अगर मल्टी डिवाइस बीटा दिख रहा है तो मैं व्हाट्सअप तो मैं व्हाट्सअप सेफ है कि नहीं? मतलब कि इनका कहने का मतलब है कि अगर सिर्फ मल्टी डिवाइस बीटा दिख रहा है तो मेरा व्हाट्सअप सेफ है कि नहीं। तो अगर आपको मल्टी डिवाइस बीटा दिख रहा है, बगल में अगर ज्वाइन बीटा करके दिख रहा है और नीचे कुछ भी नहीं दिख रहा है तो आप एकदम सेफ हो। लेकिन अगर ज्वाइनेड दिख रहा है और नीचे आपका व्हाट्सअप क्रोम दिख रहा होगा या फिर मोजिला फायरफॉक्स दिख रहा होगा, अगर ऐसा दिख रहा है तो टेंशन वाली बात है, वरना आप एकदम टेंशन फ्री हो जाओ। अगला जो प्रश्न है वो ये है कि भाई एक बात बता दो, यदि चार जगह व्हाट्सएप को यूज किया जा रहा है तो क्या किसी एक जगह मैसेज करने पे चारों जगह दिखने लगेगा? जी हाँ, अगर कोई मैसेज करता है तो क्या चारों फ़ोन में दिखेगा? चलिए दोस्तों, ये वही मेन डिवाइस है जिसमें से चारों ने मैसेज किया था दोस्तों। अब यहाँ पे हम मैसेज करते हैं, क्या देख सकते हो?
मैसेज किया, ओ माय गॉड दोस्तों कमाल हो गया, एक में आ गया, तीन में आ गया, चौथा में अभी तक नहीं आया दोस्तों। वाह दोस्तों चौथा में भी आ गया दोस्तों, देख सकते हैं ये कोई और ही चैट ओपन था इसलिए यहाँ पे आपको नहीं दिख रहा होगा दोस्तों, लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि चारों डिवाइसेस में मैंने मैसेज किया और चारों फ़ोन के अंदर मैसेज आ भी गया दोस्तों। एक मैसेज चारों फ़ोन में देखा जा सकता है दोस्तों, कमाल ही हो गया दोस्तों। आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप सभी एक व्हाट्सएप को, जैसे ये मेरा फ़ोन के अंदर व्हाट्सएप है, इस व्हाट्सएप को अगर मैं चार डिवाइस के अंदर लिंक कर देता हूँ तो होगा क्या कि अगर आप मैसेज भेजो या उन चारों में से किसी एक डिवाइस से मैसेज जाए तो सभी पांचों डिवाइस में मैसेज वो प्रीव्यू हो जाएगा। लेकिन हाँ, सभी के अंदर डेटा ऑन रहेगा तभी तो होगा, नहीं तो ऑफ रहेगा तो नहीं होगा। यहाँ पे अगला जो प्रश्न है वो है कि ज्वाइनेड बीटा लिखा हुआ आ रहा है लिंक डिवाइस के नीचे, तो अगर आपके में ऐसा आ रहा है तो भैया एकदम रिलैक्स हो जाओ, टेंशन फ्री, कोई प्रॉब्लम है ही नहीं आपके पास। हाँ, रेगुलर चेक करते रहना। दोस्तों ये जो काम आपके साथ होगा वो आपके नज़दीकी वाले ही करेंगे, वरना राह चलते वालों को आपसे क्या मतलब। जो आपके क्लोज हैं वही लोग आपके साथ ऐसा करेंगे। अब मैं आप सभी के रिश्ते में दरार नहीं डाल रहा हूं, बस आपको सतर्क कर रहा हूं। अगला जो प्रश्न है दोस्तों, ये पहले वाले प्रश्न से मिलता जुलता है। सर मेरे तो मल्टी डिवाइस डेटा पे बीटा पे use up to four device keeping on other phone online ऐसा करके लिखा हुआ आ रहा है, क्या करूं? तो आप टेंशन फ्री हो जाओ, बस सेफ हो आप, क्योंकि जब ऐसा लिख रहा है तो मतलब कि आप ज्वाइन नहीं हुए हो, और जब आप ज्वाइन हो जाते हो तो सिर्फ ज्वाइनेड ही लिखता है और बगल में लिखता है मल्टी डिवाइस बीटा, तो आप एकदम टेंशन फ्री रहो। अब दो अगला प्रश्न है वो है कि गूगल क्रोम का ऑप्शन तो नहीं आया लेकिन बीटा ऐप का ऑप्शन आया है, तो व्हाट्सअप मेरा किसी ने स्कैन या कंट्रोल तो नहीं किया है, बताओ सर। तो अगर आपके में ऐसा कुछ है तो आप भी एकदम सेफ हो। ऐसा टेंशन वाला मेरे पास सिर्फ एक ही कमेंट आया है और वो ये है, और उस कमेंट का जो मतलब मीनिंग है वो भी मैं नहीं समझ पाया हूँ। जैसे कि मेरे पास ये एक कमेंट आया, लॉग आउट करी देले मो, मतलब कि ये कह रहे हैं कि मैंने लॉग आउट कर दिया है। इसका मतलब कि इनका किसी ने व्हाट्सएप को स्कैन कर लिया था।
और इसके आगे का मीनिंग मुझे समझ में नहीं आया। तो बस अगर आपने लॉग आउट कर दिया है तो आप टेंशन फ्री हो जाओ, बस यही काम आपको करना था। तो यहाँ पे एक और मेरे पास कमेंट आया था जो कि टेंशन बढ़ाने वाला है, और वो ये है कि भाई मेरे फ़ोन में आज सुबह से व्हाट्सएप पर मैसेज आ रहा है कि आपने ये मैसेज किया है, फ्रॉड हो रहा है, कोई मेरे नंबर से कर रहा है, मैसेज नहीं किया है, फिर भी लोग मैसेज कर रहे हैं कि ये वगैरह वगैरह। तो इनका मैंने पूरा मैसेज पढ़ लिया, समझ भी गया, आप भी पॉज करके पढ़ सकते हो। तो ये इनका कहना है कि भाई मैंने किसी को मैसेज भी नहीं करा है, फिर भी मेरे से लोग पूछ रहे हैं कि ये दस लाख क्या है, दो हज़ार क्या है। तो इनका मुझे लग रहा है कि किसी ने स्कैन कर लिया है, या फिर अगर अभी इनके पास एक्सेस है तो यही हो सकता है कि किसी ने स्कैन कर लिया है और इनको पता भी नहीं है। तो बस भाई अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो आप करना क्या, लिंक्ड डिवाइस के अंदर जाना और वहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन दिखेगा क्रोम का, तो उस पर जो भी डिवाइस आपको एक्टिव दिख रहा है उस पर क्लिक करना और लॉग आउट कर देना। अब आपका टेंशन फ्री हो जाओ और आगे से किसी को फ़ोन मत देना। यहाँ पे मैं लास्ट क्वेश्चन पिक कर रहा हूँ क्योंकि ये बहुत पुराना प्रश्न है। ये भाई मेरे वीडियो को देखेंगे कि नहीं पता नहीं, लेकिन हाँ आप इस वीडियो को लाइक कर दोगे तो इनके पास ज़रूर मेरा वीडियो पहुँच जाएगा। डायरेक्ट स्कैन होना स्टार्ट हो रहे हो तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं? जी नहीं, यही आपके पास होना चाहिए कि डायरेक्ट आप क्लिक करो तो स्कैन होना चाहिए। लेकिन हाँ अभी चेंज हो गया है, नीचे अगर कुछ डिवाइस लिंकेड रहेगा तो भी आप अगर क्लिक करोगे तो डायरेक्ट स्कैन होना शुरू हो जाएगा। आपको ये भी देखना है कि नीचे कोई डिवाइस एक्टिव तो नहीं है। दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आप सभी के सारे प्रश्न का आंसर मिल चुका होगा। और हाँ दोस्तों यार आप सभी के प्रॉब्लम दूर हो जाते हैं तो प्लीज़ यार इस वीडियो को एक लाइक कर दिया करो। चैनल पे अगर आप नए हो तो SUBSCRIBE कर देना और घंटी को ऑन करना मत भूलना, वरना मैं आपके आंसर को आंसर कर दूंगा, सॉरी वरना मैं आपके प्रश्न का आंसर कर दूंगा, आप तक वीडियो भी नहीं पहुंचा तो क्या फ़ायदा। तो बस आपको क्या करना है, SUBSCRIBE एंड घंटी को ऑन करना है। तो मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में। और हाँ, अगर कोई और डाउट है इन सभी के अलावे तो नीचे कमेंट बॉक्स आपके लिए है, लिखिए, अगला वीडियो आपके लिए ज़रूर लेकर आऊँगा। तो मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। Take care till then and goodbye.